नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ छत्तीसगढ़ की मुठिया रोटी की रेसिपी। हमारे छत्तीसगढ़ के ग्रामीण इलाकों में ये रोटी ज़रूर बनाई जाती है। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये चावल आटे से बनती है। ये हमारे छत्तीसगढ़ का स्पेशल पकवान है। तो चलिए इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया एक बड़ा सा बर्तन, उसमें मैं डालूंगी दो कटोरी चावल का आटा। चावल का आटा हमने अच्छे से छान लिया है। तो चावल के आटे डालने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे एक कटोरी रात का बचा हुआ चावल। अगर आप चावल नहीं डालना चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अगर आप चावल नहीं डालेंगे तो आपका जो मुठिया होगा वो टाइट बनेगा और अगर आप चावल डालते हैं तो आपका मुठिया एकदम सॉफ्ट बन के तैयार होगा। तो चलिए हम सारी चीज़ों को पहले हाथों से इसी तरीके से सूखे में मिक्स कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका टाइट डो बना के तैयार कर लेंगे। आप याद रखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है, हमें इकट्ठे पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो हमारा आटा गीला हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और बस इसे अच्छे से मसल मसल के हमें गूंथ लेना है। तो चलिए दोस्तों, इसी तरीके से हमें मसलते हुए आटे को गूंथ लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा आटा गूंथ के तैयार हो चुका है। मैंने इसे बहुत ही टाइट गूंथ के तैयार किया है। जितना टाइट आप आटा को गूंथेंगे आपका जो मुठिया है वो खिला खिला बनेगा और एक दूसरे से बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे कितना टाइट गूंथ के तैयार किया है। तो चलिए यहाँ पे आटा तो हमारा रेडी हो चुका है। इसके बाद हमें क्या करना है, एक हमें बर्तन लेना है। आप प्लेट या थाली कुछ भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक प्लेट लिया है। उसके ऊपर मैं यहाँ पे डालूंगी एक चम्मच तेल और तेल को मैं प्लेट में चारों तरफ अच्छे से फैला लूंगी। तो चलिए यहाँ पे हमने प्लेट में तेल को अच्छे से फैला लिया है। फिर हम उसे कर देंगे साइड में। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक कटोरी में थोड़ा सा तेल लेंगे और उसे रखेंगे हम यहाँ पे और बस अब छोटी छोटी लोइयां हम तोड़ते जाएंगे और मुठिया बना के तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इस साइज़ की लोई तोड़ ली है। अब बस इसे मैं अपने हाथों में इस तरीके से रख के बस हल्के से दबाते हुए इसे लंबे शेप में दे दूंगी और इसे बना के तैयार कर लूंगी। तो लो जी, यहाँ पे हमारा एक मुठिया तो बन चुका है। इसी तरीके से हम सारे मुठिया को बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमारा दूसरा वाला मुठिया भी बन चुका है। अगर आपको इतना मोटा नहीं पसंद है तो आप इसे थोड़ा सा पतला बना सकते हैं। अगर आपके हाथों में अगर आटा चिपक रहा है तो आप अपने हाथों में थोड़ा सा तेल भी लगा सकते हैं। तो चलिए सारे मुठिया को हम बना के तैयार कर लेते हैं। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारे मुठिया को बनाकर एक प्लेट में रख लिया है।
देखिए ये कितने बढ़िया बन के तैयार हुए हैं। तो चलिए अब इसे हम स्टीम दे देते हैं। तो स्टीम देने के लिए मैंने यहाँ पे पहले से ही कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी से हल्का हल्का धुआं भी निकल रहा है, मतलब पानी यहाँ पे गर्म हो चुका है। तो हम यहाँ पे डाल देंगे प्लेट को जिसमें हमने मुठिया बना के रखा हुआ था। उसके बाद हम यहाँ पे इसे थोड़ा सा सेट कर लेंगे ताकि ये अच्छे से स्टीम हो जाए। तो चलिए इसके बाद हम यहाँ पे ढक्कन लगाएंगे और इसे 10 मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे स्टीम दे देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं और देखिए यहाँ पे हमारा मुठिया काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुका है। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने चाकू इसमें चुभा दिया है और देखिए ये कितने अच्छे से स्टीम होके तैयार हुआ है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं कढ़ाई से बाहर। तो देखिए इस तरीके से आप कढ़ाई से बाहर निकालने के लिए चम्मच या किसी भी कॉटन के कपड़े का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है। इसे हम पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देते हैं, तब तक हम छौंक की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने छौंक लगाने के लिए कढ़ाई चढ़ा दी है और मैं इसमें डालूंगी तीन से चार छोटे चम्मच तेल और तेल जैसे ही गर्म होगा हम इसमें छौंक लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारा तेल गर्म हो चुका है। हम यहाँ पे डालेंगे दो छोटे चम्मच तिल। तो यहाँ पे मैंने तिल सफ़ेद और काला मिक्स करके लिया हुआ है। फिर मैं यहाँ पे डालूंगी चार पांच लाल खड़ी मिर्च। इसे हम थोड़ा सा गोल्डन होने देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तिल और लाल खड़ी मिर्च थोड़ी सी गोल्डन हो चुकी है। इस स्टेज पे हम डाल देंगे मुठिया जिसे हमने स्टीम किया हुआ है। उसके बाद हम चम्मच चलाएंगे और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो बस हमें कुछ नहीं करना है, हमें इसे 10 मिनट तक लो फ्लेम पे ही अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि मुठिया का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए, गोल्डन हो जाए और क्रंची हो जाए। तो यहाँ पे इसे फ्राई करते हुए हमें पाँच मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं यहाँ पे मुठिया का कलर हल्का हल्का चेंज हो चुका है, थोड़ी थोड़ी गोल्डन हो चुकी है। इसे हम पाँच मिनट के लिए फिर से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मुठिया को फ्राई करते हुए हमें लगभग दस मिनट हो चुके हैं और देखिए यहाँ पे ये काफ़ी अच्छे से गोल्डन हो चुकी है, इसका कलर भी बढ़िया आ चुका है। इस स्टेज पे हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हरा धनिया डालने के बाद हम क्या करेंगे, हम फिर से यहाँ पे चम्मच चलाएंगे और मुठिया के साथ धनिया को मिक्स कर लेंगे। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी मुठिया तो बन चुकी है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स, अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको और ज़्यादा इसे क्रंची करना है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और लो से मीडियम फ्लेम पे पका सकते हैं और इसे अच्छे से गोल्डन होते तक फ्राई कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी खिली खिली बन के तैयार हुई है, बिल्कुल भी टूटी हुई नहीं है। तो चलिए यहाँ पे हमने इसे सर्व कर लिया है। तो आपके घर में ये बनता है कि नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कौन-कौन छत्तीसगढ़ से है मुझे ज़रूर बताइएगा। मैंने इसे सर्व किया है टमाटर की चटनी के साथ। अगर आपके पास सिलबट्टा है तो आप सिलबट्टे में टमाटर की चटनी पीस के इसके साथ ज़रूर खाइएगा। सिलबट्टे में पीसी हुई चटनी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं इसी तरीके की अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.